चलना पड़ता है अंगारों पर इतिहास बनाने को, क्योंकि बिना ताकत झोंके तो एक जर्रा नहीं हिल सकता। संघर्ष ही दिलाता है एक इंसान को मुकाम उसका, क्योंकि बिना मेहनत के तो कोई फल मिल नहीं सकता। My dear friend Saurav Shukla is standing for you. I am a motivational speaker since two thousand ten. I have interacted more than lakhs of people all across the country. बहुत सारे लोगों से मिलने का मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ है, बहुत सारे लोगों को मैंने ट्रेन किया है। आज मैं बात करने आया हूं mahendra singh dhoni माही के जीवन के बारे में कि आखिर ऐसी कौन सी बातें हैं जो mahendra singh dhoni को बहुत स्पेशल बनाती हैं, mahendra singh dhoni को भीड़ से अलग हटकर खड़ा करती हैं। mahendra singh dhoni एक ऐसे इंसान है जिनके नाम पर कई रिकॉर्ड दर्ज हैं। आई सी सी के सारे टूर्नामेंट, चाहे चैंपियंस ट्रॉफी हो, चाहे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हो, चाहे आई सी सी का वर्ल्ड कप हो, कोई सा भी वर्ल्ड कप हो, हर वर्ल्ड कप वो जीत चुके हैं। और सबसे बड़ी बात बताऊं दोस्तों, अपनी टीम को टेस्ट में नंबर वन बना चुके हैं, वनडे में नंबर वन बना चुके हैं, टी ट्वेंटी में नंबर वन बना चुके हैं। उनको कई अवार्ड्स भी मिले हुए हैं, पद्मश्री, पद्म भूषण, राजीव गांधी खेल रत्न award, I C C player of the year award two thousand eight और दो हज़ार नौ। इकलौते ऐसे खिलाड़ी जिनको लगातार दो साल ये अवार्ड मिला। mahendra singh dhoni की उपलब्धियां बहुत सारी है, हम सब जानते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ mahendra singh dhoni क्रिकेट के अंदर सक्सेसफुल हैं, बिजनेस वर्ल्ड में भी उनका एक अलग नाम है, एक अलग मुकाम है। फोर्ब्स की लिस्ट के अंदर उनका नाम टॉप हंड्रेड रिचेस्ट खिलाड़ियों की सूची के अंदर रखा गया। आज उनकी वर्थ की बात करूं, एक सौ ग्यारह मिलियन डॉलर से भी ज्यादा उनकी वर्थ है। और यकीन मानिए, mahendra singh dhoni के जीवन से सीखने के लिए बहुत कुछ है, क्योंकि एक मिडिल क्लास फैमिली से निकलकर, एक टिकट कलेक्टर की जॉब से लेकर हिंदुस्तान के इतने बड़े हीरो बनने तक का सफर mahendra singh dhoni ने यूं ही तय नहीं कर लिया। आज धोनी लोगों के लिए इमोशन से सिर्फ एक प्लेयर नहीं है, हर एक इंसान, हर एक भारतीय उनसे जुड़ा हुआ है, बहुत सारा प्यार करते हैं लोग उनसे। तो चलिए आज बात करते हैं उनकी खूबियों के बारे में। पहली खूबी, पहली quality, be fearless. Mahendra Singh Dhoni निडर नजर आते हैं विपक्षियों के सामने, कभी उनके अंदर घबराहट नहीं दिखती है। जिंदगी के अंदर चैलेंजेस बहुत सारे आएंगे, लेकिन घबराने से कुछ नहीं होगा दोस्तों, आपको डर का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप डर का सामना करेंगे नहीं तब तक डर आपसे डरेगा नहीं। डर से जीतने का सिर्फ एक ही उपाय है कि डर को डरा दीजिए। सेकंड क्वालिटी जो mahendra singh dhoni के जीवन से हमें सीखनी चाहिए कि कभी प्रेशर ना लें। mahendra singh dhoni ने इंडिया को कई मैच जिताए हैं अपनी कैप्टेंसी में और ऐसी कई मैच विनिंग पारियां खेली हैं। कहते हैं पूरे वर्ल्ड के सबसे बेस्ट फिनिशर के रूप में mahendra singh dhoni को जाना जाता है, सिर्फ इसलिए क्योंकि वो प्रेशर में उनका खेल निखर जाता है। कुछ लोग प्रेशर में आके टूट जाते हैं तो कुछ लोग प्रेशर में आके रिकॉर्ड तोड़ देते हैं।
Mahendra Singh Dhoni ने कई रिकॉर्ड तोड़े हैं प्रेशर में आके। नेक्स्ट क्वालिटी जो महेंद्र सिंह धोनी ने सिखाई है हम सबको, manage your time. Mahendra Singh Dhoni का कहना है कि वक्त बहुत तेजी के साथ निकलता है, हमें पता नहीं चलता है कि कब वक्त निकल जाएगा, इसलिए सही समय रहते सही काम कर लेना चाहिए। महेंद्र सिंह धोनी ने एक बार यह भी कहा था कि आप क्रिकेट कितना भी अच्छा खेल लें, लेकिन यदि व्यापारिक जगत में अपनी पैठ नहीं बनाएंगे तो आपका नाम नहीं रहेगा। और शायद वक्त रहते उन्होंने कई बिजनेसेस में इन्वेस्टमेंट किए और इसका नतीजा है कि आज पूरे दुनिया के सबसे अमीर खिलाड़ियों के अंदर उनका नाम शुमार होता है। नेक्स्ट थिंग जो उनसे सीखनी चाहिए, be responsible. Yes my dear friend, वो अपनी टीम के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। महेंद्र सिंह धोनी जितना बल्ले से रन बनाते हैं उससे ज्यादा विकेट के पीछे रहकर ना जाने कितने रन रोक लेते हैं और ना जाने कितने लोगों को आउट कर देते हैं। My dear friend, अपनी टीम के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ स्टैंड करते हैं, मुसीबतों में भागते नहीं हैं, मुसीबतों में साथ में खड़े होते हैं और एक मजबूत पैर गड़ाकर रखते हैं अपनी टीम को जिताने के लिए। Next quality, don't blame others. कभी भी अपनी नाकामयाबी के लिए कभी दूसरों को दोष ना दें। महेंद्र सिंह धोनी के कैरेक्टर में एक चीज देखी गई है कि जब भी टीम जीतती है तो वो अपनी टीम को आगे करते हैं, लेकिन जब भी टीम हारती है तो हमेशा अपने को दोष देते हैं कि मेरे अंदर कुछ कमी रह गई होगी, मैं टीम को सही तरीके से नहीं समझ पाया। My dear friend, अपनी नाकामयाबी के लिए कभी दूसरों को दोषी मत ठहराइएगा, अपनी नाकामयाबी के लिए इंसान खुद जिम्मेदार होता है। Once Mahendra Singh Dhoni said quality is important than quantity. Students के एक सेमिनार में उन्होंने कहा था कि क्वालिटी ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्वांटिटी से। उन्होंने कहा दस बारह घंटे आप पढ़ रहे हैं लेकिन मन लगाकर नहीं पढ़ रहे हैं तो उस पढ़ाई का मतलब नहीं है, लेकिन आप मन लगाकर यदि एक घंटे भी सही से स्टडी करते हैं, आप टॉप करते हैं, तो उस एक घंटे का महत्व बहुत ज्यादा है। इसलिए अपने काम पर क्वालिटी टाइम दें, क्वालिटी इनपुट दें, तभी क्वालिटी रिजल्ट आपको मिलेगा। He promotes new faces. Yes my dear friend, आज जो यंग टीम दिखती है, हिंदुस्तान की युवा टीम दिखती है, सबसे बड़ी then है महेंद्र सिंह धोनी की। My dear friend, जब वो कैप्टन बने तो नए फेसेस को प्रमोट किया, पुराने लोगों को टीम से हटाया। इसके लिए उनको कई बार लोगों ने गलत भी समझा, जिम्मेदार भी ठहराया, क्योंकि पुराने प्लेयर्स से लोगों के इमोशंस जुड़े हुए थे। लेकिन आज जो इंडियन टीम की फील्डिंग सुधरी है या इंडियन टीम में जो उत्साह है और जो युवा टीम दिखती है, इसकी धरोहर रखने वाले महेंद्र सिंह धोनी थे। यस my dear friend, आपको जीवन में कामयाब होने के लिए नई चीजों को, नए लोगों को सामने लाना पड़ता है। नेक्स्ट क्वालिटी, ना ज्यादा खुश ना ज्यादा दुख। महेंद्र सिंह धोनी एक ऐसे इंसान हैं जिन्होंने वर्ल्ड कप जैसा बड़ा टूर्नामेंट हिंदुस्तान को जिता कर दिया, लेकिन पूरा हिंदुस्तान बहुत खुश था, टीम के मेंबर्स भी बहुत खुश थे, लेकिन महेंद्र सिंह धोनी पीछे सेलिब्रेट कर रहे थे। वो बहुत ज्यादा खुशी भी होती है तब भी नहीं खुश होते, और कई बार ऐसा देखा गया है कि टीम हार रही होती है तो बहुत ज्यादा दुख भी नहीं मनाते, अपनी जिंदगी को बैलेंस करके रखते हैं और ये उनकी सबसे बड़ी पावर में से एक पावर है। Tough decisions my dear friend, उन्होंने अपनी टीम से जब वीरेंद्र सहवाग का फॉर्म नहीं चल रहा था, टीम से उनको आउट किया। My dear friend, लोगों की आलोचना का शिकार हो गए। इवन हम में से कई लोग जो कि वीरेंद्र सहवाग को बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, हमें बहुत बुरा लगा था, लेकिन वो टीम के हित में था। ऐसे कई खिलाड़ियों को उन्होंने बाहर किया। और कई बार हमें जिंदगी में डिसीजंस टफ लेने पड़ते हैं, भले ही वो इमोशनली कनेक्टेड हो, लेकिन जब जीवन में जीतने की बारी आती है तो डिसीजन टफ ही काम आते हैं। नेक्स्ट क्वालिटी, विवादों से दूरी। आपने mahendra singh dhoni का कभी भी विवादों पे नाम नहीं देखा होगा, कभी वो विवादों पर खुलकर बोलते भी नहीं हैं, वो अपना काम करते हैं। उनका एक ही प्रिंसिपल है जीवन में आगे बढ़ने का, काम से बड़ा कोई दूसरा काम नहीं हो सकता। यस my dear friend, मतलब यह है कि वो बहस में नहीं पड़ते हैं। नेक्स्ट क्वालिटी, टीम पर भरोसा। mahendra singh dhoni ने हमेशा से अपनी टीम पर भरोसा दिखाया। जोगिंदर शर्मा का वो ओवर कैसे हिंदुस्तान भूल सकता है? पाकिस्तान के खिलाफ आखिरी ओवर में जोगिंदर शर्मा को बॉलिंग दी, लोगों की सांसें थम गई, लेकिन टीम पर भरोसा किया और वर्ल्ड कप जीत के दिखाया। युवराज सिंह को वर्ल्ड कप में गेंदबाजी दिलाई और तुरुप के की तरह उनको यूज किया। ऐसे कई एग्जाम्पल्स हैं जब उन्होंने अपनी टीम पर भरोसा दिखाया और टीम ने अप्रत्याशित रिजल्ट दिए। लास्ट में इतना ही कहना चाहूंगा, बड़े बुजुर्गों का सबका एक ही परामर्श है, खुशहाल जीवन जीने का रास्ता सिर्फ एक ही संघर्ष है। यस my dear friend, संघर्ष करिए, संघर्ष ही आपको बड़ी कामयाबी दिला सकता है। वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, मुझे भी motivation मिलेगा। Saurav Shukla signing out.